आप सभी शिक्षक साथियों को मेरा नमस्कार। दोस्तों, आप सभी को हैप्पी नवरात्रि। दोस्तों, आपने निष्ठा का प्रशिक्षण प्रारंभ कर लिया होगा और उसे दीक्षा पोर्टल पे सुगमता से कर रहे होंगे। बहुत सारे हमारे साथी इसे पूर्ण भी कर चुके हैं और बहुत सारे हमारे साथी अभी कर भी रहे हैं, लेकिन इसमें से बहुत सारे कमेंट भी आ रहे हैं और कई लोग हमसे फ़ोन करके भी पूछे हैं, कुछ समस्याएँ भी इसमें आ रही हैं। तो उन समस्याओं को हमने सॉर्ट आउट किया है और इस वीडियो के माध्यम से उन समस्याओं को सुलझाने की कोशिश की है। तो दोस्तों, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपने दोस्तों को ये जानकारी शेयर कीजिएगा और इस तरह के वीडियो चाहते हैं कि आपको मिलती रहे तो बेल आइकन को अवश्य प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं। चलिए दोस्तों, लेते हैं पहली समस्या को। अगर आपने निष्ठा का प्रशिक्षण ठीक ढंग से उसके सभी भागों को सही तरीके से पूर्ण कर लिया है तो जब आप दीक्षा प्रोफाइल में जाते हैं और वहाँ पे अपनी प्रोफाइल में अपनी स्थिति को देखते हैं तो वहाँ पे देखते हैं कि आपका कोर्स जो है पूर्ण नहीं दिखा रहा है, वहाँ अविरत या ऑनगोइंग की स्थिति है, यानी अविरत या ऑनगोइंग लिखा मिल रहा है। इसका मतलब कि आपका कोर्स जो है अभी अधूरा है। तो इससे घबराने की कोई बात नहीं है दोस्तों, ये मुख्य रूप से तीन या चार कारणों से हो सकता है। अगर पहला कारण देखें तो या तो आप नेटवर्क में नहीं रहे होंगे, सही ढंग से नहीं हो पाया होगा, इसलिए अविरत आ जाता है। दूसरी कंडीशन ये आती है कि अगर सर्वर या साइट ठीक ढंग से काम नहीं कर रही है तो उस स्थिति में भी अविरत की स्थिति आती है। और तीसरा जो कंडीशन है दोस्तों, अगर आप एक से आठ भाग अगर हैं, उसमें कहीं कोई भाग अछूता रह गया आपसे, उसको नहीं कर पाए, तो वो चीज़ अधूरा रह जाती है और इस कंडीशन में अविरत या ऑनगोइंग की स्थिति आ जाती है। तो इससे घबराने की कोई बात नहीं है, इन तीनों चीज़ों के लिए आपको पुनः नए सिरे से करना होगा और करके फिर से इसको पूर्ण करना होगा। लेकिन दोस्तों, अगर आपने सही ढंग से सब कुछ किया है, सारी चीज़ें अपडेट हैं, सब कुछ सही है, सर्वर सही है, आपने सही ढंग से हर भाग को टच किया है, आपने पूर्ण किया है, तो इस कंडीशन में भी अगर अविरत दिखा रहा है, ऑनगोइंग दिखा रहा है, तो एक काम आप अवश्य करिएगा दोस्तों। हमने ये किया है, हमने प्रशिक्षण ठीक ढंग से पूर्ण कर लिया था, उसके बाद भी मेरा अविरत दिखा रहा था। तो इसके कंडीशन में हमने ऊपर जाइए अपने प्रोफाइल में, तो यहाँ आपको दिख जाएगा रिफ्रेश बटन। यहाँ रिफ्रेश बटन, इस पर तीन बार चार बार क्लिक करिए। तो क्लिक करने के बाद अगर यहाँ से कोई प्रॉब्लम होगी, अपडेट नहीं हुआ होगा, तो रिफ्रेश करने से अपडेट हो जाता है और अविरत की स्थिति समाप्त हो जाती है और यहाँ पे पूर्ण लिख के आ जाएगा। ऐसा मेरे साथ हुआ है दोस्तों, हमारा जो प्रशिक्षण हुआ है वो सेम इसी तरह से हुआ है। हमने पूर्ण प्रशिक्षण करने के बाद भी अविरत की स्थिति देखी, फिर हमने रिफ्रेश किया, तीन बार चार बार पाँच बार जब हमने रिफ्रेश किया तो अविरत हट गया और वहाँ पे हमारा पूर्ण स्थिति दिखाने लगा। तो पहली चीज़ ये कि आप रिफ्रेश ज़रूर कीजिएगा। इस वीडियो के बनाने के जस्ट कुछ देर पहले दोस्तों, हमारा प्रशिक्षण का सर्टिफिकेट अभी तक नहीं आया था, और ना ही यहाँ पे शो कर रहा था। इस कंडीशन में दोस्तों हमने क्या किया, इसी रिफ्रेश बटन को तीन बार, चार बार, पाँच बार जब रिफ्रेश किया तो आप देख सकते हैं ये मेरा सर्टिफिकेट भी आज ही आ चुका है। ये सर्टिफिकेट भी आ चुका है और यहाँ पे देखिए ये पूर्ण भी दिखा रहा है और ये दोनों ही चीज़ें मुझे रिफ्रेश बटन को क्लिक करने के बाद प्राप्त हुई हैं। तो आप सारी चीज़ें ठीक ढंग से कर ले रहे हैं तो इस रिफ्रेश बटन को भी निश्चित रूप से क्लिक करके ये देख लीजिएगा कि आपका पूर्ण होता है या नहीं होता है, सर्टिफिकेट मिलता है या नहीं मिलता है। अगर ऐसा करने पर भी कुछ नहीं होता है दोस्तों तो जो गाइडलाइन है निष्ठा की उसमें स्पष्ट तौर पर लिखा गया है कि यदि आपका अविरत दिखा रहा है, पूर्ण नहीं दिखा रहा है, तो आपको 24 घंटे का वेट करना होगा। और यदि आपका सर्टिफिकेट नहीं आया है तो सर्टिफिकेट के लिए आपको सात से दस दिनों का वर्किंग डे का इंतज़ार करना होगा, यानी कि सात से दस दिनों में आपके सर्टिफिकेट मिलेंगे। और जो 24 घंटे का समय है इसमें आपको अविरत वाली स्थिति यानी जो ऑनगोइंग लिखा हुआ है वो पूर्ण दिखाएगा, उसके लिए समय निर्धारित किया गया है चौबीस घंटे। तो इन सारी चीज़ों से दोस्तों अपनी समस्या से आप निजात पा सकते हैं। चलिए दोस्तों देखते हैं अगली समस्या को। दोस्तों अब हम बात करते हैं लिंक नहीं मिला तो क्या करें। अगर लिंक मिला है और वो लिंक आपके मोबाइल में नहीं खुल रहा है तो उस स्थिति में क्या करें। तो दोस्तों इसमें कुछ नहीं करना है, घबराने की कोई बात नहीं है। आप सीधे तौर पे कोर्स का नाम अपने किसी भी साथी से पता कर लीजिए कि कौन सा कोर्स है और हूबहू सेम वही कोर्स अपने कोर्स में जाके और सर्च बार में टाइप कीजिए। जैसे अभी जो हम लोग सर्टिफिकेट लिए हैं, अगर मान लीजिए ये है पाठ्यचर्या और समावेशी कक्षा उत्तर प्रदेश, इस कोर्स को हमको ढूंढना है तो हम करेंगे क्या, सीधे तौर पे यहाँ पे नीचे कोर्स का ये देख रहे हैं ऑप्शन है, इस कोर्स में हम क्लिक करेंगे। कोर्स पे क्लिक करते ही दोस्तों ये चीज़ यहाँ सामने खुल के आएगी। यहाँ पे ऊपर आप सर्च बार में सीधे कोर्स को टाइप करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका कीपैड खुल जाएगा और इस कीपैड से सेम कोर्स में गलती नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल वैसे ही आपको यहाँ पे टाइप करना है, लिखना है और उसके बाद सर्च करेंगे तो वो कोर्स डायरेक्टली यहाँ पे खुल के आपका आ जाएगा। दोस्तों कुछ लोगों के लिए कमेंट आ रहे हैं हमारे पास कि निष्ठा में फिर दीक्षा में कैसे आएँ, तो एक बात आप कंफर्म जान लें दोस्तों कि निष्ठा का प्रशिक्षण ज़रूर है, लेकिन ये जैसे आपने पहले दीक्षा पोर्टल पे प्रशिक्षण किया है सेम उसी प्रकार से होना है, सारे प्रोसेस वही हैं, कहीं कोई चीज़ अलग नहीं है। तो इस कन्फ्यूजन में आप बिल्कुल न रहें। जिस तरह से आपने दीक्षा पर प्रशिक्षण लिया है अब तक, ठीक उसी प्रकार से जो लिंक प्रोवाइड कराया जा रहा है वो लिंक आपका दीक्षा पोर्टल पे ही खुलेगा और सारी चीज़ें वैसी ही होंगी जैसा आप पहले से दीक्षा पोर्टल पे करते आए हैं। तो दोस्तों ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। और दूसरी सब जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है वो ये है कि निश्चित रूप से अपने दीक्षा ऐप को मानव संपदा पोर्टल से लिंक अवश्य कर लीजिएगा, क्योंकि ये करना बेहद ज़रूरी है। चलिए दोस्तों अब हम दिखाते हैं कि अविरत के लिए 24 घंटे का इंतज़ार और मार्कशीट के लिए 7 से 10 दिन का इंतज़ार आपको कहाँ ये सूचना मिलेगी। तो दोस्तों जहाँ आप प्रशिक्षण किए हैं, प्रशिक्षण के लास्ट में आप जब जाएंगे तो चलिए हम इस, इस प्रशिक्षण पर अपने क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं जितने भी अध्याय हमारे कंप्लीट हो चुके हैं।
इसमें लास्ट जो प्रश्नोत्तरी वाला हिस्सा है इसमें हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपका ऑप्शन आएगा सपोर्ट का, इस सपोर्ट वाले में क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे यूपी सपोर्ट निष्ठा आया है, इस पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आएगा। यहाँ पे देखिए वीडियो चलाने का ऑप्शन आ रहा है, इसमें आप क्लिक करेंगे तो वो चीज़ सामने आपके आएगी। इस पर हमने क्लिक कर दिया है। क्लिक करने के बाद दोस्तों कुछ इस तरह से ओपन होगा, ये देख सकते हैं इस तरह से ओपन होगा और ये चीज़ आपके सामने निकल के आ गई है। आप स्पष्ट तौर पे देख पा रहे होंगे कि यहाँ लिखा हुआ है, पहले पॉइंट को देखिए, प्रशिक्षण प्रमाण पत्र प्रशिक्षण पूर्ण करने के लगभग सात से दस कार्य दिवस के उपरांत मिलेगा। यानी यहाँ पे देख सकते हैं सात से दस कार्य दिवस की बात की जा रही है सर्टिफिकेट के लिए। अगर सेकंड नंबर को देखेंगे दोस्तों तो लिखा है दीक्षा ऐप पर प्रशिक्षण की प्रगति हंड्रेड परसेंट दिखने में चौबीस घंटे का समय लग सकता है। तो इसी बात को हम आपको बता रहे थे दोस्तों कि चौबीस घंटे सब कुछ आपका सही है तो मार्कशीट के लिए सात से दस दिन और जो अविरल की स्थिति है, अविरत की स्थिति है, ऑनगोइंग की स्थिति है, उसके लिए आपको चौबीस घंटे का इंतज़ार कर लेना चाहिए। तीसरा पॉइंट है, इस प्रशिक्षण के संबंध में किसी प्रकार की जिज्ञासा या समस्या होने पर आप अपने संकुल या फिर एआरपी अथवा निष्ठा ब्लॉक टेक्निकल एडमिन से संपर्क कर सकते हैं। तो इस प्रकार दोस्तों आप ये निर्देश देख सकते हैं, आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। चीज़ें जैसा हमने बताया वैसे कीजिएगा, नहीं तो फिर इतने समय का आप इंतज़ार कीजिएगा। तो, तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर और कोई क्वेरी हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा। अपने दोस्तों को भी ये वीडियो शेयर कीजिएगा ताकि उनको भी ये जानकारी हो सके। और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।